हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है NCERT science set number 32। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो में हम सब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 311 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 320 तक, और ये आपका जो क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक का एनसीईआरटी चलता है उसी से यह सारे प्रश्न लिए जाते हैं, ताकि आप सबको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एनसीईआरटी खत्म हो जाए और आप जब एग्जाम आएगा तो जितने भी क्वेश्चन बनेंगे एनसीईआरटी से वो आप बनाने के लिए एबल रहें। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब। इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर वहां से ज्वाइन कर सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 311, प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 90 प्रतिशत। रक्त प्लाज्मा रक्त का पीले रंग का तरल घटक है जिसमें संपूर्ण रक्त की रक्त कोशिकाएं सामान्य रूप से निलंबित रहती है। प्लाज्मा कुल रक्त की मात्रा का 55 प्रतिशत होता है, यानी ये जो प्लाज्मा है ये ब्लड का एक पार्ट है, ये आप समझ लेंगे। और ब्लड के में प्लाज्मा का जो प्रतिशत है वो काफी अधिक रहता है, 55 परसेंट। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है, तो वो 90 प्रतिशत है। सबसे लास्ट वाला आप लाइन देख सकते हैं। प्लाज्मा में लगभग इक्यानवे से लेकर के बिरानवे प्रतिशत अंश जल का होता है तथा शेष 8 से 9 प्रतिशत भाग में विभिन्न प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। यानी प्लाज्मा है ब्लड का पार्ट जिसकी मात्रा ब्लड में तो 55 प्रतिशत है और प्लाज्मा में जल का जो प्रतिशत है वो लगभग 90 से लेकर के बिरानवे प्रतिशत तक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 312 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 312, रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजिन को फाइब्रिन के परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम का क्या नाम है? देखिए दो तीन टॉपिक साइंस में बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे हार्मोन, एंजाइम्स, ये दोनों तो रट ही लीजिएगा, इससे हमेशा एग्जाम में प्रश्न आता ही आता है। तो रक्त का थक्का बनने में अगर विटामिन के बारे में पूछेगा तो विटामिन के हेल्प करता है, और अभी हम सब पढ़ रहे हैं एंजाइम के बारे में तो जानते हैं। तो रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजिन को फाइब्रिन के परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम का क्या नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा थ्रोम्बिन। रक्त का थक्का बनने की प्रक्रिया एक जटिल रासायनिक प्रक्रिया होती है। इसके तीन चरणों में बांटा गया है। इसके अंतिम चरण में क्या होता है? तो थ्रोम्बिन एक एंजाइम की भांति कार्य करके प्लाज्मा की घुलनशील फाइब्रिनोजेन प्रोटीन के फाइब्रिन नामक अघुलनशील प्रोटीन अणुओं में संश्लेषित संश्लेषण को प्रेरित करता है। रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि का स्पष्ट विवरण हावेल ने किया था, तो ये याद रखेंगे। तो रक्त का थक्का जो बनता है वो थ्रोम्बिन बनाता है, कैसे? तो फाइब्रिनोजिन को फाइब्रिन के में परिवर्तन करके, ठीक है। तो ये थ्रोम्बिन का कार्य है, ये एंजाइम होता है। क्वेश्चन नंबर 313, श्वेत रक्त कणिकाएं का बनना तथा लाल रक्त कणिकाओं का विनाश कहाँ होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्लीहा में। ये दिन में काट देंगे, ये कुछ नहीं है, गलती से लिखा गया होगा। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन लगभग 120 दिनों का होता है। देखिए अगर आपसे पूछे क्या श्वेत रक्त कणिका का जीवन अधिक है या लाल रक्त कणिका का जीवन अधिक है, तो लाल रक्त कणिका का जीवन बहुत ज्यादा होता है, 120 दिनों का होता है, जबकि अगर बात करें डब्ल्यूबीसी की तो लगभग छह से सात दिन का ही होता है। तो लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल लगभग 120 दिनों का होता है। इसके बाद पलिहा में इसका विनाश हो जाता है, यानी डब्ल्यूबीसी का बनना और आरबीसी का विनाश होना ये पलिहा में होता है। डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रक्त कणिकाएं, जिसको बोलते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स, इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? व्हाइट ब्लड सेल्स। और आरबीसी का फुल फॉर्म हो जाता है रेड ब्लड सेल्स। तो डब्ल्यूबीसी बनता है पलिहा में, आरबीसी का विनाश होता है पलिहा में, ये याद रखेंगे आप। लिम्फोसाइट्स तथा न्यूट्रोफिल्स श्वेत रक्त कणिकाओं के दो प्रमुख भाग हैं, ये डब्ल्यूबीसी का दो पार्ट है। लिम्फोसाइट्स का निर्माण पलिहा, लसिका ग्रंथि तथा थाइमस ग्रंथि में होता है। न्यूट्रोफिल्स का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। तो ये दोनों फैक्ट्स नीचे वाला जरूर याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 314, लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतः कहाँ बनती है? आपके आंसर हो जाएंगे अस्थि मज्जा में। लाल रक्त कणिकाएं श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर इस सारे शरीर में पहुंचाने का कार्य करता है। देखिए लाल रक्त कणिका जो है, जो कि आपका रेड ब्लड है, वो अस्थि मज्जा में बनता है और इसका काम देखिए कितना यूनिक है। ये श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर के, यानी श्वसन अंग कहाँ है हमारा, तो गला के पास है, वहां से ऑक्सीजन लेकर के, मुंह के द्वारा ऑक्सीजन लेकर के पूरे शरीर में आपको पहुंचाता है आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएं। तो कितना महत्वपूर्ण टर्म है ये लाल रक्त कणिकाएं आपके लिए, जो कि बनता है अस्थि मज्जा में। लाल रक्त कणिकाएं अस्थि मज्जा में विकसित होती है तथा मनुष्य के शरीर में लगभग 120 दिनों तक प्रसारित होती है, जैसा कि हम सब अभी पिछले वाले क्वेश्चन में भी देखे। तिल्ली या पलीहा पुरानी रक्त कणिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है, यानी ये बनते रहता है और इसका विनाश होते रहता है। विनाश पलीहा में होता है, बनता अस्थि मज्जा में। ये दोनों फैक्ट्स याद रखेंगे। तीसरा फैक्ट इसमें क्या याद रखेंगे कि लाल रक्त कणिका जो है यानी रेड ब्लड सेल्स, वो आपका ऑक्सीजन को पूरे शरीर में पहुंचाता है और इसका जो जीवन काल होता है 120 दिनों का होता है। तो ये चार फैक्ट्स आपको याद रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 315, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थित को रोग विज्ञान की भाषा में क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा ल्यूकेमिया। इसको बोलते हैं ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया को रक्त कैंसर कहते हैं, इसी को ब्लड कैंसर बोलते हैं। यानी जब आपके शरीर में रेड ब्लड सेल की मात्रा कम और श्वेत रक्त कणिका की मात्रा अधिक हो जाए तो उसी को क्या बोलते हैं? ल्यूकेमिया, यानी इसको ब्लड कैंसर बोलते हैं। इसमें रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या आवश्यकता से अधिक बढ़ जाती है। श्वेत रक्त कणिका लगभग 5000 से 11000 प्रति घन मिलीलीटर तक होती है। इतना आपका होना चाहिए। अगर इससे ज्यादा हो जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो फिर ब्लड कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। तो ये है ल्यूकेमिया। तो डब्ल्यूबीसी लिमिटेशन में हो तो बहुत बढ़िया, लेकिन जब अत्यधिक हो जाएगा तो फिर दिक्कत आपके शरीर को कर सकता है।
ये क्वेश्चन नंबर 316, विश्व के कुछ भागों में विद्यमान पशुओं में फुट एंड माउथ रोग किसके कारण होता है? देखिए अगर हिंदी भाषा में मैं समझाऊं तो फुट का मतलब जानवर के खुर को बोलते हैं, ठीक है, और माउथ मतलब तो मुंह आप जान ही रहे हैं। तो वाइट वाइट या ब्लैक ब्लैक स्पॉट हो जाता है इसके मुंह या खुर में, इसी को बोलते हैं क्या, फुट एंड माउथ रोग। तो ये किसके कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विषाणुओं के कारण, यानी ये वायरस के कारण होता है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी तथा सुअर आदि पशुओं में खुर पका हुआ, मुंह पका हुआ रोग यानी विषाणु के कारण होता है। यानी खुर जो है पक जाता है और उस पर डॉट डॉट दाने हो जाते हैं। मैं फोटो इसलिए नहीं लगाया हूँ क्योंकि आपको पढ़ने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता था, इसलिए नहीं लगाया मैं। ल्योफरलर तथा फ्रास ने अठारह सौ संतानवे में जर्मनी में पशुओं में फुट एंड माउथ रोग का पता लगाया। तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है नीचे वाला तथ्य, लेकिन ये पूछ सकता है कि फुट एंड माउथ रोग जो होता है ये जानवर में होता है, किसके कारण होता है, यानी ये कौन से कौन से बैक्टीरिया के कारण होता है या वायरस के कारण होता है या प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो इसका आंसर तो हो जाएगा विषाणु के कारण। ये पूछता है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 317, इबोला वायरस का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक नदी के नाम से। सर्वप्रथम इसकी खोज 1976 में इबोला नदी कांगो में है, ये इबोला नदी, इसी के नाम पे इबोला वायरस रखा गया है। यानी ये जो वायरस सबसे पहले आया होगा ये कांगो देश में आया होगा, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। इबोला रोग मरीज के संपर्क में आने से फैलता है। कैसे फैलता है? तो मनुष्य के पसीने, मरीज के खून या श्वास से यह फैल सकता है। यानी किसी को अगर इबोला वायरस है, अगर वो आपके सामने छींक दिया और उसकी छींक जो है वो आ, पड़ जाए आपको, तो उससे आपको इबोला वायरस हो सकता है। तो ये ऐसे भी फैलता है। इसके चपेट में आकर टाइफाइड, कलरा, बुखार और मांसपेशियों में दर्द होता है तथा बाल झड़ने लगते हैं और नसों से मांसपेशियों में खून उतर जाता है। तो ये सारे लक्षण हैं इसके। तो इबोला बहुत ही फेमस वायरस है। अब क्वेश्चन क्या आएगा? तो एक तो नदी वाला मैं बता ही दिया, इबोला किस महादेश में सबसे पहले फैला? तो यह है अफ्रीका महादेश। ये भी प्रश्न आपका बनता ही बनता है। चलिए प्रश्न संख्या 318, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा विषाणु बर्ड फ्लू का कारक है? तो इसका आंसर हो जाएगा H five N one. H five N one influenza virus का एक प्रकार है। पक्षियों में एक अत्यंत संक्रामक व गंभीर श्वसन संबंधी बीमारी होती है। यानी ये जो बर्ड फ्लू होता है वो किसी भी पक्षी के श्वास नली में होता है, तो ये बात आप समझ गए होंगे। इसे एवियन इन्फ्लुएंजा या बर्ड फ्लू कहते हैं। तो जब भी बर्ड फ्लू होता है तो या तो पक्षी को मिट्टी के अंदर में डाल दिया जाता है या कुछ दिन के लिए मुर्गा फॉर्म जो होता है जहाँ पे चिकन मिलता है उसको बंद कर दिया जाता है ताकि ये विषाणु फैले नहीं। तो एच फाइव एन वन इसका कारक है मैन। क्वेश्चन नंबर 319, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का ओ है तो बताइए कि उसके पुत्र का रक्त वर्ग क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ओ या ए हो सकता है। यदि जनक में से पिता का रक्त वर्ग ए तथा माता का रक्त वर्ग ओ है तो उसके पुत्र का रक्त वर्ग ए तथा ओ होगा। यानी अगर पिता का ए हो या माता का ए हो, या पिता का ओ हो या माता का ओ हो, तो उसके जो पुत्र का रक्त वर्ग होगा, ब्लड ग्रुप होगा, वो ओ या ए होगा। अब इसका पता कौन लगाया था? तो बर्नस्टीन ने पता लगाया कि ए बी ओ रुधिर, रुधिर मतलब ब्लड होता है, तो रुधिर वर्ग मनुष्य का एक अनुवांशिक लक्षण होता है, अतः यह संतानों में मेंडल के नियम के अनुसार जनक से प्राप्त जीन्स के आधार पर ही विकसित होता है। यानी पिता और माता में जो होगा ब्लड ग्रुप वही उसके पुत्र में या पुत्री में होगा। ठीक है, NCERT science set 32 का आखिरी प्रश्न 320, रक्त में लाल रंग के होने का क्या कारण है? तो इसका आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन। रक्त में लाल रंग ऑक्सी हीमोग्लोबिन युक्त रुधिर कणिका आरबीसी के कारण होता है। अभी हम सब पढ़ रहे थे 120 दिन जिसका जीवन काल होता है आरबीसी, रेड ब्लड सेल। रक्त का पीएच मान 7.4 होता है। वयस्क मनुष्य में सामान्यतः 5 से 6 लीटर रक्त होता है। पुरुषों की तुलनाओं में महिलाओं में लगभग 1 लीटर रक्त कम होता है, यानी पुरुष का हीमोग्लोबिन ज़्यादा होगा और महिला का कम होगा। ठीक है, तो ये था NCERT science set number 32। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को लाइक जरूर कर लेंगे। इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी जल्दी जाकर ज्वाइन कर लें और फ्री ऑफ कॉस्ट आप पीडीएफ ले सकते हैं। Thank you, take care and bye.